गाइस इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले कि कैसे आप लोग अपने लैपटॉप में java jdk के लेटेस्ट वर्जन को आप लोग कैसे download करेंगे, download करने के बाद उसको कैसे इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद कैसे आप लोग उसके एनवायरनमेंट वेरिएबल को सेट करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसके लिए गाइस सबसे पहले हम लोग यहाँ पे अपना सी एम डी ओपन कर लेते हैं। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे सी एम डी सर्च करेंगे, उसके बाद जैसे आप लोग यहाँ पे लिखेंगे java, उसके बाद आपको स्पेस देना है और इसके बाद आपको यहाँ पे डबल हाइपन लगाना है और उसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना है वर्जन और इसके बाद आपको इंटर प्रेस कर देना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे एक मैसेज हो जाएगा कि अभी जो आपके लैपटॉप में यहाँ पे java इंस्टॉल नहीं है। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, जैसे आप लोग लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने यहाँ पे एक पेज ओपन हो जाएगा। तो इस पेज में आपको जाना है और सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे स्टेप वन लिखा हुआ है। स्टेप वन में आपको यहाँ पे download का लिंक मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने यहाँ पे जो ओरेकल के ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। इसके बाद आपके सामने यहाँ पे jdk के यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट वर्जन देखने को मिल जाएंगे। अभी जो यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन है वो आपका यहाँ पे jdk 22 है, ये लेटेस्ट वर्जन है यहाँ पे। इसको आपको download करने के लिए आपको नीचे जाना है। तो अब देख सकते हैं आपका सबसे पहले लाइनक्स सेलेक्ट है, तो आपको यहाँ पे अपना विंडोज़ सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे आप लोग यहाँ पे विंडोज़ सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपके सामने यहाँ पे कुछ इस टाइप का ऑप्शन हो जाएंगे। तो आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन हो जाएगा सिक्सटी फोर इंस्टॉलर। आप देख सकते हैं यहाँ पे डॉट एक्सी फाइल है, तो आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पे इसको download कर लेना है। तो गाइस यहाँ पे वन सिक्सटी फोर एम बी की फाइल है, तो आपके यहाँ पे नेट की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है, तो आपको यहाँ पे कुछ सेकंड में ये जो आपकी फाइल है वो download हो जाएगी। तो गाइस यहाँ पे जो हम लोग की फाइल है वो download हो चुकी है। Download होने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप की फाइल ये देखने को मिल जाएगी। ये आपको चेक कर लेना है, आपके आप download फोल्डर में भी आपकी download हो जाएगी अगर आप ब्राउज़र का यूज़ करके download कर रहे हैं। उसके बाद इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पे इसके ऊपर डबल क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आपको यहाँ परमिशन मांगेगा, यस कर देना है। यस करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट करना है और इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट कर देना है। तो जैसे आप नेक्स्ट करेंगे और उसके बाद आपका यहाँ पे कुछ फाइल्स हैं आपके यहाँ पे कॉपी होती हैं और इसके बाद आपको यहाँ पे इसको क्लोज़ कर देना है। तो गाइस हम लोग यहाँ पे जो इंस्टॉलेशन वाला पार्ट था वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको अपने दिस पीसी में जाना है और इसके बाद आपको अपने सी ड्राइव में जाना है। सी ड्राइव में जाने के बाद आपको यहाँ पे प्रोग्राम फाइल्स में जाना है और अब देख सकते हैं यहाँ पे एक java का फोल्डर क्रिएट हो चुका है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, इस java के फोल्डर को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे jdk वाले फोल्डर को ओपन कर लेना है और इसके पाथ को यहाँ से कॉपी कर लेना है। तो गाइस आपको यहाँ पे इसके पाथ को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद इसको क्लोज़ कर देना है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे इसके एनवायरनमेंट वेरिएबल को सेट करेंगे। उसके लिए आपको यहाँ पे अपने दिस पीसी के ऊपर राइट क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पे इसके प्रॉपर्टीज़ में जाना है।
आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एडवांस सिस्टम सेटिंग का, आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिस्टम वेरिएबल्स पे जाना है और आपको यहाँ पे न्यू के ऊपर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट कर लेना है। हम यहाँ पे इस वेरिएबल का नाम रख देते हैं java अंडर स्कोर होम। इसके बाद जो आपने पाथ कॉपी किया था आपको यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे पाथ वाले ऑप्शन पे जाना है और आपको यहाँ पे इसको पाथ को सिलेक्ट करके इसको एडिट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे न्यू के ऑप्शन पे जाना है और आपको यहाँ पे सबसे पहले एक परसेंट का एक साइन लगाना है और उसके बाद आपको लिख देना है java, इसके बाद अंडर स्कोर होम, इसके बाद आपको फिर से एक परसेंट का साइन लगाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, एक आपको यहाँ पे फॉरवर्ड लगाना है, फॉरवर्ड का स्लैश लगाना है। फॉरवर्ड का स्लैश लगाने के बाद आपको यहाँ पे लिख देना है बिन आपको यहाँ पे, और इसके बाद इसको ओके कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है, इसको ओके कर देना है और यहाँ पे सब कुछ आपको क्लोज कर देना है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे अपना फिर से सी एम डी ओपन कर लेते हैं। तो जैसे हम लोग यहाँ पे अपना सी एम डी ओपन करेंगे उसके बाद हम लिखते हैं यहाँ पे java स्पेस, देखिए आपको यहाँ पे डबल हाइपन लगाना है। इसके बाद आपको लिख देना है वर्जन, इसके बाद इंटर प्रेस करते हैं। तो अब देख सकते हैं यहाँ पे जो हम लोग का java का जो लेटेस्ट वर्जन है यहाँ पे 22.0.1 यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है सक्सेसफुली। तो गाइस इस तरह से आप लोग अपने लैपटॉप में java के लेटेस्ट वर्जन को download करने के बाद इंस्टॉल कर सकते हैं और इसके बाद इसके लिए एनवायरनमेंट वेरिएबल को सेट कर सकते हैं। इसके बाद आप लोग अपना java का फर्स्ट प्रोग्राम रन कर सकते हैं। तो गाइस इस तरह से आप लोग अपने लैपटॉप में jdk का सेटअप कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.